नमस्ते भारत, मैं हूँ Bhumika Mehta. आज चर्चा करने आई हूँ एक बहुत बड़े मुद्दे पे। मुद्दा तो आप जान ही चुके होंगे, पूरी सोशल मीडिया जानती है, ट्वीट्स आ रहे हैं, एक लाख पैंसठ हजार से ज्यादा के ट्वीट्स एक ही दिन में हो चुकी है, just to ban the Taandav. Taandav यानी हमारे शिव शंकर भगवान का तांडव कोई रोक नहीं सकता है। किसी भी काफिर में ये ताकत नहीं है कि वो हमारे शिव जी को, हमारे राम जी को या हमारे किसी भी भगवान को या देश के किसी भी भगवान को रोक सके। तो आज तांडव पे बात करते हैं। तांडव जिसपे हमारे डायरेक्टर साहब, क्या नाम है उसका, अब्बास जफर या व्हाटएवर, सो कॉल्ड कचरा फॉर मी, वो इसलिए कचरा है क्योंकि वो भूल चुका है कि वो एक इंसान है और इंसान को जन्म देने वाला खुदा भगवान है। और वो भगवान में एक नाम आता है राम भगवान और शिव शंकर का भी। शिव शंकर यानी कि महादेव, देवों के देव महादेव, और राम यानी कि पुरुषोत्तम राम। तो भाई साहब मिस्टर अब्बास जफर, आपको किसने इतना हक दे दिया कि आप हमारे भगवानों को, आप हमारे भगवानों के ऊपर ऐसी स्क्रिप्ट्स बनाए, उस उनका मजाक उड़ाए, और जो कैरेक्टर्स हैं वो जो दर्शाते हैं ऐसी मूवीज में आते हैं, क्या आप लोगों को इतना अक्ल नहीं है कि आप जब अपनी स्क्रिप्ट चूज करते हैं तो वो स्क्रिप्ट किस हिसाब से बनी गई है, क्या दर्शाया जाने वाला है, कितना आप उसमें सक्सेस पाने वाले हो, कितनी बदनामियां पाने वाले हो, क्या आपको इतनी अक्ल नहीं है? हर एक अक्ल है। I am talking directly to you mister Saif Ali Khan. आप एक मुस्लिम कौम से है। हमारे भारत में मुस्लिम, हिंदू, सिख, ईसाई, हम कहते हैं हम सब है भाई भाई। तो उस देश में, उस प्रदेश में, उस संसार में, उस भारत के अंदर आपको जगह दी गई है, आप नवाब होंगे अपने घर में, बट हमारे भारत देश में आप एक नागरिक भी नहीं बन पाए। आपको इससे पहले भी आदि मानव या क्या तो था वो मूवी जिसको बैन करने की प्रथा चलाई गई थी। तो आप क्या मतलब सोशल मीडिया में फेमस होना चाहते हो बैन होने के नाम से? क्या आपको इतनी शर्म अदा नहीं की गई है आपके खानदान से, आपके रीति रिवाजों में ये नहीं समझ में आ सकता कि किसी के भगवान पे मजाक नहीं उड़ाया जाता है, और आप उसी स्क्रिप्ट पे काम करते हो? You are the lead actor of the so called Taandav which is directed by Abbas Zafar. Abbas Zafar, तुम हमारी आंखों के पास, हमारी आंखों के सामने कचरा हो, जिसे भारत जिस भी टाइम में उठा के फेंक सकता है कूड़ेदान के अंदर। ये याद रखना, बड़ी बड़ी हस्तियाँ आज बंद हो चुकी है, अपना दुकान बंद करके बैठी अपने घर पे। वही अमिताभ बच्चन जिसने कहा कि हमारी औकात नहीं है, उसे हमने अपनी औकात दिखा दी कि हमारी वजह से तेरी औकात है और तेरी औकात हम तक तब तक पहुंचेगी जब तक तू अच्छे से बात करेगा। तो तुम कौन हो? तुम कौन हो मिस्टर अब्बास ज़फ़र? तुम कौन हो? तुम्हारी ये घटिया मूवीज़ जिसमें हमारे शंकर भगवान, हमारे महादेव की मज़ाक उड़ाया जा रहा है, महादेव के मुँह से गंदी गंदी भाषाएँ निकाली जा रही है, शंकर भगवान के मुँह से गंदी गंदी भाषाएँ निकाली जा रही है, राम जी पे गंदी भाषाएँ निकाली जा रही है। तुम हो कौन? तुम क्या दर्शाना चाहते हो? क्या दर्शाना चाहते हो और कितना सक्सेस पा गए तुम? तुम्हारी मूवी को बैन करना चाहिए, तुम्हारी सीरीज़ को बैन करना चाहिए और ये बैन करने की जो हमारी प्रथा शुरू कर चुके हैं हम लोग, वो बंद नहीं करेंगे। बैन तांडव बैन तांडव। और ये तांडव वो तांडव नहीं है जो हमारे महादेव करते हैं, क्योंकि अगर उसने, उन्होंने उस तांडव को शुरू करने का ट भी शुरू कर दिया ना तो तुम बचोगे नहीं, तुम बचोगे नहीं। तो तुम्हारी उतनी औकात नहीं है कि तुम हमारे भगवानों पे सीरीज़ बनाओ और वो भी उनका मज़ाक उड़ाकर। तुम हमारे देश में नहीं रह पाओगे अगर तुमने ऐसा कुछ करने की कोशिश तक की। तुम्हें सिर्फ़ बैन नहीं, मैं कहती हूँ मेरे सब्सक्राइबर्स को, मेरे फॉलोअर्स को, मेरे पूरे आ, मेरे भाई बंधुओं को जो हमारे तरह के यूट्यूबर्स है, उन सबसे मतलब रिक्वेस्ट करती हूँ, दरख्वास्त करती हूँ कि इन लोगों की ये एक मूवी को, एक सीरीज़ को, यानी कि तांडव को बैन करने से नहीं होगा। Ban them, ban Saif Ali Khan, ban the all cast of Taandav, because ये लोग स्क्रिप्ट पढ़ के स्क्रिप्ट को एक्सेप्ट करते हैं। या तो तुम लोग स्क्रिप्ट पढ़ते नहीं हो, या तो तुम्हारे पास काम धंधा नहीं है जो तुम हर एक मूवी को साइन करने के लिए उतावले होते हो, तो ये नहीं चलेगा। स्क्रिप्ट पढ़ के अगर तुम्हें ये पता चलता है कि हमारे हिंदू धर्म में, हमारे हिंदू भगवानों के ऊपर मजाक उड़ाया जा रहा है, तब भी, भी तुम्हारी इतनी ताकत होती है कि तुम ऐसी सीरीज में काम कर सको, तो बैन तुम लोगों को करना चाहिए, सिर्फ डायरेक्टर को नहीं, ऐसे डायरेक्टर्स, ऐसी कास्ट को पूरा बैन करो। I will say ban the cast of Taandav, ban the cast of Taandav, ban the cast of Taandav. इन लोगों को बैन करो, इन लोगों का रोटी इन लोगों के मुँह से छीनो सालों का, तब पता चलेगा कि हम कौन है। बहुत हो चुका ड्रामा, बहुत हो चुका। और भाइयों बहनों, इस तांडव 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 के खेल में और एक खेल चल रहा है वैक्सीन का। हमारे श्री नरेंद्र मोदी जी जो पहली बार एक वैक्सीन का निर्माण जो हमारे भारत से हुआ है, जो एक बहुत गर्वशाली बात है, वो इंसान हमारे भारत के अंदर वो वैक्सीन लेकर आने वाला पहला इंसान है। बट हम तो भाई इंडियंस हैं, हमारी गवर्नमेंट इंडियन है, हम उस जगह पर रहते हैं जहाँ पे कुत्तों यानी कि ठाकरे जैसे ठाकरे जैसे कमीने कुत्ते भी शासन करते हैं महाराष्ट्र में, और कितने कितने बर्बादियाँ होती रहती है। तो हम उस देश में हैं तो हम कैसे भूल सकते हैं कि कोई अगर भला काम करता है तो उसको भी हम टोकेंगे, उसको भी हम रोस्ट करेंगे। तो यहाँ पे बात करते हैं श्री नरेंद्र मोदी जी की, जिन्होंने इतना अच्छा काम किया है कि वो भारत में वैक्सीन लेके आए हैं कोरोना वायरस कोविड 19 के अगेंस्ट। पर पर ये बीजेपी, ये शिवसेना, ये टीएमसी, ये फलाना ढिमका अपनी अपनी सारी बातें करेंगे। बीजेपी वालों में से है हमारे नरेंद्र मोदी जी, तो अब सामने वाली पार्टी चुप कैसे रह सकती है? तो उन लोगों ने लांछन लगाना शुरू कर दिया कि इसके पीछे कोई जरूर षड्यंत्र है, क्यों नरेंद्र जी ने पहली बार का वैक्सीन खुद क्यों नहीं लिया, क्यों ऐसा किया, क्यों ऐसा किया, किसको मिलेगा कोरोना का वायरस का वैक्सीन, किसको ये होगा। अरे भाइयों बहनों, clearly mentioned by Narendra Modi ji कि जिसको सबसे ज्यादा जरूरत होगी उनको ये वैक्सीन सबसे पहले मिलना चाहिए। और ऐसे भी कहा है कि जो हॉस्पिटल्स सबसे ज्यादा क्लीन होगी they will be the first people who will be deserving, and doctors और नर्सेस को भी वैक्सीन पहले लगने चाहिए, बूढ़े लोगों को पहले लगने चाहिए, जिनको कोविड की संभावना सबसे ज्यादा हो सकती है उनको लगनी चाहिए। तो और क्या चाहिए तुम लोगों को? अरे खुद तो कुछ कर नहीं सके, अगर नरेंद्र मोदी जी ने कुछ कर दिया तो आपको डिस्टर्बेंस हो गया। मैं वही लड़की हूं जिन्होंने नरेंद्र मोदी जी के अगेंस्ट भी बोला है, क्योंकि जब जो सही होता है उसके साथ मैं होती हूं, जब जो गलत होता है उसके पिछवाड़े लग जाती हूं मैं। तो मैंने नरेंद्र जी को भी नहीं बख्शा, बट आज उनको हैट्स ऑफ है कि वो वैक्सीन लेकर आए हैं, and we all are waiting कि हम तक ये वैक्सीन कब तक पहुंचेगी। बट मैं भी कहती हूं कि सबसे पहले उन लोगों तक ही पहुंचे जिनको सबसे ज्यादा इनकी जरूरत है। Hats off to all the doctors, all the military force और ऑल these people जो हमारे देश के लिए निस्वार्थ काम करते हैं, रोज काम करते हैं। ये नर्सेज, ये डॉक्टर्स अपनी जान दे रहे हैं, अपने अपनी जान की परवाह ना करते हुए मरीजों का इलाज कर रहे हैं और शहीद हो रहे हैं। और शहीद होने में हमारे मिलिट्री पीपल तो कभी भी, हमारे जवान जो हैं वो तो कभी पीछे हटे ही नहीं है। उन लोगों के लिए भी ये corona virus anti anti Covid nineteen की ये जो वैक्सीन है उनको मिलनी चाहिए।
हम लोग क्या करेंगे यार? हम लोग क्या करेंगे? और जो बकरा है कि हमें क्यों नहीं मिली, ये क्यों नहीं हुआ, तुम लोग कर क्या लोगे, क्या उखाड़ लोगे? तुम लोगों ने किया क्या है? अनिल देशमुख जैसे लोग, ठाकरे जैसे लोग, उन लोगों को तो कोरोना की वायरस की ये एंटीबायोटिक व्हाटएवर एंटी वैक्सीन देनी ही नहीं चाहिए। ये वैक्सीन तो देनी ही नहीं चाहिए। उन लोगों को तो मार डालने वाली वैक्सीन देनी चाहिए। ऐसी वैक्सीन देनी चाहिए कि उनको तो मरने पे उतावले हो जाए। उन लोगों को तो मरना ही नसीब होना चाहिए। तो भाई नरेंद्र जी मोदी जी, बहुत दिल से आपको thank you कह रही हूँ हमारे देश की आवाम की तरफ से, हमारे यूट्यूबर्स की तरफ से, हमारे सब्सक्राइबर्स, हमारे फॉलोअर्स की तरफ से। बट एट the end जो मेरा मुद्दा हमेशा से रहा है, and I will fight till my last breath, and that is for my brother Sushant Singh Rajput, जिनका बर्थडे ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी को है। यस, ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी उनका बर्थडे आ रहा है। सात महीने ऊपर हो चुकी है उनकी मौत पर। हम अभी भी इंतजार कर रहे हैं कि कौन सा, कब वो दिन आएगा जब हमारे भाई को जस्टिस मिलेगा। इंतजार करती रहूंगी, मरते दम तक करती रहूंगी। इंतजार करने से मुझे कोई नहीं रोक सकता, लड़ने से मुझे कोई नहीं रोक सकता। मेरे साथ मेरे भगवान है, मेरे साथ मेरी मेरी फैमिली है, मेरे साथ मेरे दोस्त हैं, सब्सक्राइबर्स हैं, फॉलोअर्स हैं, जिनकी प्रेयर्स, जिनकी जिनकी हर वो दिली तमन्ना एक ही है कि we want justice, we want justice and we will get justice. So guys, do not forget twenty first January, it's his birthday. तो कृपया करके घटिया वीडियोस ना बनाएं, उनके नाम पे वीडियोस ना बनाए। अगर बनानी है तो कुछ अच्छी वीडियोस बनाए, कुछ ऐसी मेमोरीज बनाए। बट यारो मत भूल जाओ कि उस इंसान का कत्ल हुआ है, कत्ल नहीं भूलना है हमें। ये Taandav, ये वैक्सीन, ये सब भले कितना भी आ जाए, हमारा मुद्दा हम नहीं भूलेंगे। एटलीस्ट मैं तो नहीं भूलूंगी और मुझे लगता है मेरा भाई हर्ष भी नहीं भूलेगा। हर्ष मेहता जो मेरे साथ ही लड़ाई कर रहा है। हम जस्टिस के लिए लड़ाई कर रहे थे, कर रहे हैं और करते रहेंगे, मरते दम तक करते रहेंगे। ये वही इंसान है जिसका कत्ल किया गया है, जिसके नाम पर थू थू की गई थी कि वो ड्रग्स खाता है। अब वो सब कोई को पता चल गया कि वो ड्रग्स नहीं खाता था, खिलाई जाती थी या क्या होता था, हमें सब कुछ पता है। वो रिया कहाँ है? मैं कह मैं कहना चाहती हूँ कि ऐसा कोई गिफ्ट क्यों हम लोग उसके लिए प्रिपेयर नहीं कर सकते जिससे कहीं ना कहीं वापस हमारे अंदर वो उम्मीद जागे कि हमारे भाई को जस्टिस मिलेगा, हम सब साथ में हैं, तो क्यों ना हम ऐसा कुछ ट्रेंड करें।
We want justice we want justice we want justice हमेशा हम लोग यही रटन करते हैं। हैप्पी बर्थडे SSR क्या हम ये ट्रेंड बना सकते हैं guys happy birthday SSR can you all make a trend? Can you hashtag and make a trend? Happy birthday SSR. इतना फैलाओ इतना फैलाओ कि हर चीज पे ये Taandav मचाए। हर चीज पे हमारे सुशांत की वो कड़ियाँ दिखाई दे के अरे इसे भूलना नहीं है, क्योंकि हम बहुत भूल जाते हैं। हमारे देश का यही प्रॉब्लम है कि हम बहुत भूल जाते हैं। और पुलिस, गवर्नमेंट जो भी अगेंस्ट आना चाहती है, जो भी कुछ करना चाहती है, करो, हमें नहीं रोक सकोगे। और ठाकरे तो कितने दिन बचेगा मैं भी देखती हूँ। परमवीर सिंह तो कितना किसको अरेस्ट करता है मैं भी देखती हूँ। Sahil Chaudhary now stop your bloody viral videos like तुम आजकल दिखा रहे हो कि तुम वापस आ रहे हो बट हमें तुम्हारे जैसे लोगों की जरूरत नहीं है जो आज कुछ और बोलता है कल कुछ और बोलता है। ठीक है, बी अ मैन। तुम नहीं हो, तुम असल मर्द नहीं हो। थोड़ी सी मार क्या खा ली तुमने, अपनी बोली चाली सब बदल दी थी और अब वापस आ रहे हो। अब किस लिए आ रहे हो? वापस नाम हासिल करने के लिए, फॉलोअर्स और व्यूज हासिल करने के लिए? जरूरत नहीं है, जरूरत नहीं है। आपको फॉलोअर्स और व्यूज तब तक ही मिलेंगे जब तक आप सच्चाई के साथ हो। अगर आप सच्चाई के साथ नहीं हो तो हम आपके साथ नहीं हैं। <coughs> सॉरी, खैर मैं बहुत ज्यादा बात नहीं कर सकती, मुझे माफ करिएगा। बस ये बात याद रखिएगा कि we will have to fight till the end and we want justice. And please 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 guys, make a trend. Happy birthday SSR, happy birthday SSR, and we want justice till the end. We will fight for it. Please please मेरा साथ दीजिए, मेरे भाई का साथ दीजिए। जस्टिस को मत भूलिए, जस्टिस के लिए लड़ाई करना मत भूलिए। बाकी तो Taandav हम ऐसा मचाएँगे कि लोग देखते रह जाएँगे। बाय बाय, जय हिंद।